Kyu shakuni मामा करना चाहते थे kuru vansh का अंत? चलिए जानते हैं Mahabharat के मुख्य किरदार कौरवों के मामा, गांधार राज्य के राजकुमार, सबसे दुष्ट रणनीतिकार मामा shakuni के बारे में। shakuni को द्वापर युग के अवतार माना जाता है, तीसरा युग जिसमें अच्छाई बनाम बुराई के अंत को चिन्हित किया गया था। अब हालांकि Mahabharat में उनकी पिछली कहानी के बारे में ज्यादा नहीं बताया गया है, लेकिन ये सार्वभौमिक रूप से निष्कर्ष निकाला गया है कि वो पांडवों से नफरत करते थे और उन्होंने जो कुछ भी किया वो अपनी बहन गांधारी के प्रति अपने प्यार के कारण किया। ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने भीष्म के प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया और अपनी बहन को विवाह के लिए हस्तिनापुर ले आए और तभी उन्हें पता चला कि उन्हें अंधे राजकुमार के साथ विवाह करने के लिए बुलाया गया है, ना कि उस वीर राजकुमार के साथ जिससे सिंहासन मिलना था। गांधारी ने अपने पति के साथ जीवन भर के लिए अपनी आंखों में पट्टी बांध ली, इसीलिए shakuni क्रोधित हो गया और उसने षड्यंत्र रचने शुरू कर दिए। तो दोस्तों, कथा अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करके Mahabharat की डेली सीरियल स्टोरी देखने और समझने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नई कथा के साथ, तब तक मेरे साथ कहिए।
राधे।